नमस्कार। NEWS20BIHARKIAWAZ में आपका स्वागत है। हम हाजिर हैं आपके सामने अभी तक की कुछ प्रमुख खबरों के साथ। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बिहार के समस्तीपुर जिला से आ रही है, जहां मोहिउद्दीनगर पुलिस ने जहरीली शराब के कारण हुई मौतों से सबक लेते हुए मोहिउद्दीनगर पुलिस ने शनिवार 6 नवंबर 2021 को मोहिउद्दीनगर थाना क्षेत्र के विभिन्न पंचायतों में शराब बरामदगी के निमित्त सघन जांच अभियान चलाकर इकसठ लीटर चुलाई वाला देशी शराब तथा इस शराब का अवैध रूप से कारोबार करने वाले कारोबारियों को गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया। गिरफ्तार कारोबारियों की पहचान मोहिउद्दीन नगर पोखरा निवासी धर्मेंद्र चौधरी एवं सीताराम चौधरी तथा महमदपुर निवासी सुनीता देवी एवं मदुदाबाद निवासी रामदेव चौधरी के रूप में की गई है। वहीं मौके से फरार कारोबारियों की पहचान उमेश चौधरी एवं विनोद चौधरी के रूप में की गई है। थाना अध्यक्ष के इस अभियान से थाना क्षेत्र में शराब का अवैध कारोबार करने वालों के बीच हड़कंप मचा हुआ है। इस बाबत पूछे जाने पर थाना अध्यक्ष मोहिउद्दीनगर आनंद कुमार कश्यप ने बताया कि बिहार सरकार द्वारा प्रतिबंधित शराब का गैरकानूनी रूप से निर्माण करना, बिक्री करना अथवा उपयोग करना कानूनन जुर्म है। इसलिए शनिवार को इस अवैध धंधे में संलिप्त लोगों की गिरफ्तारी करने के लिए पुलिस अधीक्षक समस्तीपुर से प्राप्त निर्देश के आलोक में थाना क्षेत्र के मदुदाबाद, कन्हौली, मेहमदीपुर तथा शेखटोली स्थित पोखरा पर समकालीन अभियान के तहत छापामारी किया गया तो उपरोक्त स्थानों पर से एक महिला सहित तीन अन्य कारोबारी को भी देशी शराब के साथ गिरफ्तार कर लिया गया, जिससे आवश्यक पूछताछ के बाद मद्य निषेध अधिनियम की सुसंगत धाराओं के तहत प्राथमिकी दर्ज कर पुलिस अभिरक्षा में लेते हुए न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया। समकालीन अभियान के तहत हुई इस छापामारी दल में मोहिउद्दीनगर थाना के पुलिस अवर निरीक्षक नरेश प्रसाद यादव, अनिल कुमार सिंह, प्रशिक्षु पुलिस अवर निरीक्षक अनिल कुमार रजक, मुन्नी कुमारी, सहायक पुलिस अवर निरीक्षक राजकुमार पासवान, धर्मेंद्र कुमार सिंह, शंभू सिंह, महिला सशस्त्र बल में पूजा कुमारी, अंजलि कुमारी, काजल कुमारी सहित दर्जनों पुलिस बल शामिल थे। अभी तक के लिए बस इतना ही। कुछ देर बाद हम फिर हाजिर होते हैं कुछ अन्य खबरों के साथ। तब तक बने रहिए NEWS20BIHARKIAWAZ के साथ। नमस्कार।